राम राम जी, कैसे हैं आप सब? और आज दिल्ली में हो रही है धुआंधार बारिश, पूरी रात होगी बारिश होते हुए और इतनी ठंड हो रखी है आज वापस से, बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है। दोबारा से मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, एक सेकंड रुको, मैं अभी दिखा रही हूँ, बालकनी में आ गई मैं। अभी तो खैर नहीं हो रही है, अभी रुक गई है, बट रात को हो रही थी। तो देखा आप लोगों ने, बारिश हुई है, पूरी रात बरसा है, पूरी रात। और अब बारिश नहीं है, अब थोड़ी थोड़ी बहुत देर पहले बंद हुई होगी, नहीं तो थोड़ी बहुत देर पहले तक भी बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। मैं आप लोगों को दिखा, दिखाने वाली थी, लेकिन मेरे हस्बैंड <laughs> ऑफिस जा रहे थे, तो इसलिए मैंने कहा चलो ठीक है, ये ऑफिस चले जाएंगे, उसके बाद ही ब्लॉग शुरू करूँगी मैं, उसके बाद ही आप लोगों से बात करूँगी। इतनी देर में बारिश बंद होगी, मैं क्या करूँ उसमें, जब बारिश बंद होगी तो अब दोबारा होएगी जब दिखाऊंगी बारिश, सर्दी की बारिश। और मैंने बनाई है चाय, आज मैंने सुबह से चाय नहीं पी थी, अब चाय बनाई है। तो इब्नू मना कही हो कि भाई सारे दिन चाय पीती रहे, इतनी चाय पी है, इतनी चाय पी है। <laughs> सुभाष भाई पहली चाय है सुबह से, सत्तर भी नहीं है, पहली चाय है बस। और यार मैं बुरा नहीं मानती, क्योंकि मेरे को पता है कि आप लोग मेरे को प्यार करते हो और आप लोग मेरी फैमिली हो, तो मैं बुरा नहीं मानती हूँ। <clears throat> हंसी मजाक करते हो आप लोग, मुझे पता है। बैठ जाओ एक बार, तो हंसी मजाक करते हो आप लोग। चाय नहीं है यहाँ, चाय वहाँ किचन में ही रखी है। तो आप लोग हंसी मजाक करते हो, मन बेरा है, मैं बुरा नहीं माना करती। और आज फिर मेरे घर में सामान बहुत ज़्यादा फैल रखा है, क्योंकि तीन चार दिन मैं घर पे नहीं थी। और ये देखो, कुछ तो सामान आया जो वो फैल रखा। यो मेरे बेटे का क्रिकेट का किट है, जो एकेडमी जाया करे तो यहीं पटक रखा। कुछ ये कपड़े हैं, और कपड़े ना मैं आपको एक बार दिखाऊंगी, देखो अंदर चलते हैं, उसके बाद दिखाती हूँ। और मैं ठा लूँ अपनी चाय का गिलास, इसने रखे अंदर, मैं ठा लूँ अपनी चाय का गिलास। <laughs> आज मेरा कप हाथ में नहीं लगा तो मैंने गिलास में बनाई है। दूध धर दूँ एक बार, ताता होना, एक मिनट, अरे यार एक मिनट, एक मिनट, दूध धर दूँ एक बार ना, उल्टे आता तो गैस भी ना चलती, हाथ में फ़ोन पकड़ के वीडियो बनाऊँ थी ना। अरे यार ये डेगची कुकर रखो। हाँ जी, तो यार मेरी चाय, और चाय पी लो जिस जिसने पीनी। और मैं <laughs> भाई गिलास में तो मैं इतनी ही चाय पीती हूँ, गिलास में ना फिर मेरे को कम अच्छी नहीं लगती, तो गिलास में तो मैं चाय पीती हूँ इतनी ही। लकी हटे उधर सको
आंसर मैंने ही ढूंढा था। आंसर बता।
और गिलास में तो इतनी ही चाय पिया करूँ मैं। और आज ना मैंने बच्चे भी स्कूल नहीं भेजे, क्योंकि जब मैं सुबह उठी थी बच्चों का को रेडी करने के लिए, नाश्ता वाश्ता बनाने के लिए, तो बारिश हो रही थी बहुत ज़बरदस्त धुआंधार। और कल मेरे लक्की का थोड़ी सी, बेटा ये नीचे क्यों गिरा दी, ऊपर रखो बेड पे। और कल मेरे बेटे का थोड़ी सी हो रही थी निवाई, दिन में निवाई थी इसका, इसकी तबीयत भी ठीक ना थी, तो इसलिए फिर आज मैंने स्कूल की छुट्टी करवा दी कि ऐसा ना हो ठंड हो रखी है और बुखार तेज़ हो जाए तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि फाइनल एग्ज़ाम भी शुरू होने वाले हैं। तो अभी तो एक दिन की बात है और फिर पता नहीं कितना लंबा खींच जाएगा। तो चले मैं एक बार ना चाय पी लूँ हूँ, <laughs> चाय पी के फिर बात करूँगी, ठीक है।
हाँ जी, तो अचानक से मेरे को आ गया था कोई काम। और ये देखो अब बारिश हो रही है, अभी भी हल्की हल्की फुहार आ रही है, वैसे नहीं पता चलता बारिश का, लेकिन जब गाड़ी के शीशे पे पड़े है ना तो जब दिखाई दे, हाँ बूंद आने लग रही है, आपने दिख रही होंगी शीशे पे हल्की हल्की बूंदाबांदी होने लग रही है, फुहार सी फुहार सी आने लग रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना दिखा दी जाए आप लोगों को। और मैं चाय पी रही थी, चाय पीते पीते ही फ़ोन आ गया था, तो मेरे को किसी काम से निकलना पड़ा था, इस वजह से आगे मैं आप लोगों से बात नहीं कर पाई। और शीशे पे देखो आप साइड में दिख रही होंगी आपने बूंदाबांदी, तो बूंदाबांदी तो अभी भी हो ही रही है। जैसे मैंने आपको बताया ही था कि पूरी रात होगी बरसते। और ये जो स्ट्रीट लाइट है ना, आप ये रोड लाइट देखो ऊपर कैसे इनमें भी स्पार्किंग होने लग रही है, चरण परण चरण परण इनमें भी होने लग रही है। मतलब डर भी लगा है इनके नीचे तक गाड़ी निकालते कितना होने लग रहा है, कोई पतंगा चिंगारी आके गिर गया या कोई खंबा वंबा गिर गया। क्योंकि एक बार होया था ऐसे ही कि मैं कहीं जा रही थी और रास्ते में ना खंबा धड़ाम से गिर गया आंधी आके, तो उसके बाद मैंने बहुत डर लगे कर। और ये देखो यहाँ मैं पहुंची ना तो ये गाड़ी खड़ी थी, और ये गाड़ी देखो पत्ता था किस तरह भर रही है, जिस तरह से श्रृंगार हो रहा है ये गाड़ी का कति पूरा। और पानी देखो आप, पानी कितना भर रहा है, तो इस भरे हुए पानी का आप अंदाजा लगा सको कि रात में कितनी तेज बारिश हुई होगी। और बहुत मैं बताने लग रही पूरा पूरी रात होगी बरसते, और बहुत ठंडा मौसम हो गया आज फिर दोबारा ते। और जो मौसम है वो हो रहा है ईसाए, बारिश का कोई भरोसा ना है, तेज भी हो सके है और इसी ये फुहार भी रह सके है, कदे तेज हो जाए और कदे फुहार सी रहे। और मैं घर जाने लग रही वापस।
और ये देखो आप लोग, बारिश है ना तेज हो गई है, मैं वाइपर बंद करके दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखो बारिश हो गई है तेज, और मैं वाइपर नहीं चलाऊंगी तो मेरा एक्सीडेंट हो जाएगा। तो घर पहुंचने से पहले ही बारिश तेज हो गई थी, तो मैंने सोचा कि चलो आप लोगों को बारिश के दर्शन भी करा दिए जाए। दिल्ली बिल्कुल शिमला मला, मनाली बना हुआ है, हिल स्टेशन हो रखा है दिल्ली आजकल। तो आप लोग भी एंजॉय करो हिल स्टेशन की ठंडक। नया हिल स्टेशन है ये इंडिया का, जो इसी साल बना है।
और यहाँ पे देखो आते ना यार, कहीं कहीं बहुत तेज बारिश है, यहाँ आके फिर अब कम होगी बारिश, कहीं कहीं तेज है और कहीं कहीं मंदी है। तो जब बहुत तेज आवेगी तो मैं फिर दिखा दूंगी आप लोगों ने। और ये हम पहुंच गए सोसाइटी में, और देखो हमारी सोसाइटी में भी पानी भरा खड़ा है। वैसे सुबह साफ़ सफाई हो गई थी, सारा साफ़ सफाई कर दिया था जो क्लीनिंग डिपार्टमेंट के लोग हैं उन्होंने, और भी फुहार पड़न लग रही है, पानी में दिखती होंगी आप लोगों ने, लेकिन पानी भरा खड़ा है। तो चलो चले ऊपर, और ऊपर चल के बात करूँगी मैं आप लोगों से, क्योंकि यहाँ लग रही है ठंड, बारिश होने लग रही है, तो चलो ऊपर चलते हैं। हाँ जी, तो मैं आ गई हूँ घर पे, और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि आज तारीख हो गई है, कितनी तारीख हो गई है, एक सेकेंड, आठ तारीख हो गई है आज, मैं भूल जाती हूँ सॉरी। तो आज हो गया आठ तारीख और चौदह तारीख की है मकर संक्रांति। और जो हरियाणा ते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि जो साल में जो चार त्योहार आए करे, होली, दिवाली, संक्रांत और तीज, उन पे सीधे कोथली आए करे। जो भी घर में बहन बेटी है तो मायके से उनका सीधा कोथली जाता है। तो अभी पिछले तीन चार दिन से मैं अपनी मम्मी के यहाँ थी, गुड़गांवा थी, और वो व्लॉग आपके पास आएंगे इस व्लॉग के बाद, क्योंकि उसकी अभी एडिटिंग नहीं हुई है और उसकी एडिटिंग में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसलिए वो व्लॉग आपके पास इस व्लॉग के बाद में आएगा। ये व्लॉग आज का है और कोशिश करूंगी ये आज का व्लॉग आज ही आप लोगों तक पहुंच जाए, क्योंकि दिल्ली में जो मौसम हो रखा था ना, वो मेरा मन कर रहा था कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, आप लोगों को दिखाऊं वो मौसम की आप लोग भी एंजॉय कर सको उस मौसम को, ठीक है। तो मैं तीन चार दिन से घर पे मम्मी के यहाँ थी, तो मैं आई थी तो मैं अपना सीधा खुद ही ले आई थी कि अब चौदह तारीख आने वाली है और दस तारीख का मेरी भतीजी का बर्थडे है छोटी वाली का, तो फिर मैंने सैटरडे संडे जाना है, तो मैं सैटरडे संडे वहीं रहूंगी, तो भाई आएगा कहाँ पे सीधा देने के लिए, तो इसलिए मैं अपना संक्रांत का सीधा गैली ले आई थी। तो सीधे में मैं के के लेके आई थी वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। वैसे तो क्या होता है कि आपकी मनमर्जी होती है कि आपने जो अपनी बहन बेटी को देना है, जो आपको चाहिए होता है वो आप दे सकते हो। तो संक्रांत पे मतलब मेनली दिया जाता है, जैसे फ्रूट्स तो होते ही होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, गाजर का हलवा होता है, रेवड़ी मूंगफली होती है, गज्जक होती है, ये सब चीजें संक्रांत पे होए करे। तो वो वही सब मैं अभी लेके आई थी, तो वो मैं आप लोगों को नहीं दिखाऊंगी क्योंकि उसमें मेरे को नहीं लगता कि उसमें आप लोगों के साथ शेयर करना करने जैसा कुछ है। बेमतलब वीडियो को लंबा खींचने का वो हो जाता है बस कि ये सारी जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को दिखाऊं, क्योंकि सब ने ये सब चीज़ें देखी होती हैं। तो बस यही सब चीज़ें संक्रांत के सीधे में आती हैं। और आता है आ, जो भी मतलब बहन है, बेटी है, बुआ है, जो भी है उसका सूट होता है, और जो बटेऊ होता है उसकी पैंट शर्ट होती है। या तो आप रेडीमेड कपड़े दे सकते हो या फिर आप पैंट शर्ट का पीस दे सकते हो अगर वो पहनते हैं तो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने क्या देना है। तो मैं है ना आप लोगों को सिर्फ अपने सूट दिखाऊंगी, बाकी मैं कोई भी चीज़ नहीं दिखा रही हूँ। वो मैं आप लोगों को वैसे ओरली बता चुकी हूँ कि मैं खान पीन का के के लेकर आई थी, तो जो भी सीधे में आए करा वो सब लेकर आई थी मैं, आ, तो वो तो मैं नहीं दिखाऊंगी। <laughs> ठीक है, तो चलिए एक बार फटाफट से सूट देख लेते हैं। तो मैं लेके आई थी दो सूट, उसमें से पहला सूट है यो वाला, इस तरीके से है यो, और एम्ब्रॉयडरी है इस सूट में। और आप लोगों के कमेंट करने से पहले ही मैं बता दूं, अब जो मैं करवा चौथ पे सूट लेकर आई थी ना, उसका और इसका कलर बिल्कुल अलग है, एक जैसा कलर बिल्कुल भी नहीं है। ये देखने में वैसे लग रहा होगा पर बिल्कुल अलग अलग कलर है दोनों के। और सूट मैं आपको दिखाती हूँ, सूट है कुछ इस टाइप का, ये गले में एम्ब्रॉयडरी है इसके, ये रही, और बहुत फाइन एम्ब्रॉयडरी है। और इसमें ना गोल्डन कलर के स्टोन लगा रखे बीच बीच में, शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, चमक चमके है ना तो चमक के कारण शायद ना दिख रहा होगा या दिख भी रहा होगा, आप लोग देखो। तो ये इस तरीके से है, ये गला बन रखा है और ये इसमें एक फूल बीच में है, एक फूल नीचे झोली में आवेगा। और ये नीचे का जो बॉर्डर है वो इस टाइप का चौड़ा बॉर्डर है। और इससे ज़्यादा मैं आपने यो नहीं खोल के दिखा सकती क्योंकि यो पूरा का पूरा ना इस तरीके से पैक है। अगर यो सीलन तो पहला मैंने खोल दिया तो हो जाएगी बहुत बड़ी गड़बड़, क्योंकि यो सारा है ना फिर मेरी सलवार की तरह खू जाएगी इसकी और सूट की तरह खू जाएगा, क्योंकि मैं बस ऐसे ही है मेरा काम धाम। और यह इसमें पाइपिंग दे रखी है और यह पाइपिंग दोनों साइड है। और इस पाइपिंग ने हम या तो अपने यहाँ इस तरीके से साइड में लगा सके हैं या बाजू पे लगा सके हैं या जो गला बनेगा गले में कोई डिज़ाइन बना सके हैं। तो ये इस तरीके से है और बहुत प्यारा कलर है, बहुत अच्छा सूट है, बहुत डिफरेंट सा कलर है। ऐसा कलर मैंने कभी पहना नहीं है, इसलिए मैं ये लेकर आई हूँ। तो आप लोग मेरे को बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि कौन सा वाला सूट आप लोगों को ज़्यादा पसंद आया, ये वाला या जो दूसरा दिखाऊंगी वो वाला। और ये है इसकी चुन्नी, इस तरीके से दुपट्टा है ये इसका। और इसमें ना दोनों साइड में बॉर्डर है, देख सकते हो आप, दोनों साइड में बॉर्डर है और गोटा लग रखा है और बीच बीच में इस तरीके से फूल भी हैं इसमें। और ये देखो ये दूसरी साइड में भी बॉर्डर है, इसमें पूरा बॉर्डर है। टोपे में पैर के ओढ़ के दिखा दूँ। <laughs> ये देखो इस तरीके से है या कुछ ऐसे आओगे या सिर पे, तो देख सकते हो आप लोग। इधर से भी ऐसे आवेगा यो। और यार हमारे यहाँ ना मैं बार बार ही बार बार आप लोगों को बताती हूँ, बहुत सारे लोगों को तो पता ही है कि हमारे यहाँ घूंघट होता है, तो घूंघट के लिए ना हमने चुन्नी बहुत सोच समझ के खरीदनी पड़ा है कि सिर पे से रिपटे ना, सिर पे रुक जा, ज़्यादा भारी ना हो ताकि घूंघट करने में प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरीके से हमने बहुत सोच समझ के चुन्नी और सूट खरीदने पड़े हैं। और दूसरा सूट है ये वाला, ये बिल्कुल लाइट येलो कलर है, बिल्कुल लाइट, और यो भी बिल्कुल अलग सा कलर है, मैंने कदे नहीं पहना यो वाला कलर भी, तो इसको भी मैं निकाल के दिखाती हूँ आप लोगों को।
और इसका कपड़ा ना ये थोड़ा सा टिश्यू में, टिश्यू टाइप का कपड़ा है इसका। एग्जैक्टली मैंने नहीं पता ये कपड़ा कौन सा है, क्योंकि मेरे को ना कपड़े के बारे में इतनी नॉलेज नहीं है। मेरे को कपड़े की नामों का नहीं पता होता, मेरे को बस ये पता होता है कि हाँ जो मैंने पसंद आ गया वो मैंने <laughs> खरीदना है, बस मैंने इतना पता हुआ है, बाकी मैंने कपड़े का नाम नूम नहीं पता भाई कौन सा हुआ है। तो ये थोड़ा सा हल्का सा टिश्यू टाइप में है, क्योंकि वो दुकान वाला ही बोल रहा था। तो ये सूट है कुछ इस तरीके से, यो गला है इसका और नीचे तक बस इसमें यो नीचे कमर तक ही आओगा डिज़ाइन। उसके बाद पूरा यो इस तरीके से टाई एंड डाई का काम है इसमें और नीचे है इसमें बॉर्डर, इस तरीके से बॉर्डर है इसमें नीचे चौड़ा। तो ये तो था मेरा येलो वाला सूट। और मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं बार बार कहने लग रही हूँ कि कौन सा सूट आप लोगों ने ज़्यादा पसंद आया। तो यो है मेरा येलो वाला। और इसकी ना बॉटम दिखाती हूँ मैं अब आपको। जो इसकी बॉटम है, मतलब जो सलवार पैंट जो भी प्लाजो जो भी बनाना है वो इस कलर का है, इसके प्रिंट के अकॉर्डिंग मैच कर कर रखा है। और जो दूसरा सूट था वो ऑल ओवर है, जो क-, मतलब जो, अ, कलर कॉम्बिनेशन है वो ऑल ओवर है, बॉटम का भी और कुर्ते का भी। और इसकी जो चुन्नी है वो ये है, ये देखो ये है चुन्नी इसकी बंदेज की, जो टाई एंड डाई होता है ना, बंदेज बोलते हैं जिसको, ये वो है। और इसमें जो बॉर्डर है ये देखो, जो सूट में बॉर्डर था वो बॉर्डर इसमें लगा रखा है और चौड़ा बॉर्डर नहीं है ये, बहुत ज़्यादा ठीक ठीक है, चारों तरफ है ये बॉर्डर, साइड के पल्ला पे भी है और जो चौड़ाई वाला पल्ला है उस पे भी है। और ये प्रेस करनी पड़ेगी, प्रेस करके और फिर ठीक हो जाएगी। आप चौड़ी भीड़ी सी थोड़ी लगन लग रही है ना, जब पानी में तो निकलेगी तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी यह चुन्नी। और यो वो वाला कपड़ा है कि ये चौड़ी चुन्नी दिखे है, लेकिन जैसे ही इसने धोवेंगे ना ये श्रिंक होकर स्टॉल हो जाएगा। मेरे पास कई सूटा की चुन्नी इसी आ रही है, दिखण में चौड़ी रहे, धोए पीछे ना फिर वही इतनी इसी हो जाए, गले गले में घेरी जा, बस इसी रहे, घूंघट घांघट तो फिर उसमें होता ना। और ये है ना इसके अंदर ये इस तरीके से लटकन लगी हुई है चारों तरफ, और लटकन तक ये है नाम की लगा रखी है बस शो के लिए। देखो इसमें चारों तरफ लग रही है लटकन। तो ये थे मेरे दोनों सूट, और आप लोगों ने सूट कैसे लगे वो मैंने बता दियो एक बार कमेंट करके, कौन सा वाला सूट मैं पहले सी लूँ। मेरा बस ये रहा है कि जो पसंद आया बस ले लो दुकान में, इसलिए मैं जल्दी से जाती नहीं। और जब जाऊँ तो फिर मैं मतलब सूट पसंद आ जाए ना तो फिर मेरे तो रहा ना जाता, चाहे वो सूट सिलो चाहे मत सिलो, क्योंकि यहाँ द्वारका रहने के बाद मैं सूट बहुत कम पहनूँ हूँ। जब मतलब ससुराल जाना रहे है जिब्बे में सूट पहन के जाया करूँ, क्योंकि वहाँ तो भाई पहनना ही पड़ेगा।
कोई <laughs> क्या क्या बोल सकते हैं अब वहाँ तो जैसे घूंघट करते हैं तो पहनना ही है, वो तो हमारी अपने बड़ों के प्रति रिस्पेक्ट है, हमारा अपने कल्चर को आगे लेके जाना है, लेकिन वही है कि इंसान जैसी सोसाइटी में रहता है, जैसे माहौल में रहता है, वैसे ही ढल जाता है। अब यहाँ अगर मेरी मदर इन लॉ आती है तो वो मेरे को प्रेशराइज नहीं करती हैं कि नहीं मैं आई हूँ तो तू सूट पहन, वो नहीं बोलती हैं मेरे को। लेकिन वहाँ जब मैं जाती हूँ तो वहाँ मैं सूट ही पहन के जाती हूँ, प्रॉपर सिर पे चुन्नी रखते हैं, घूंघट करते हैं प्रॉपर तरीके से, जैसे हमारे जो हरियाणा का या दिल्ली का या जाटों का जो कल्चर है, वो जाटों का कल्चर हम पूरा फॉलो करते हैं। लेकिन आजकल जाटों में भी बहुत सारी बहुएं ऐसी हैं जो पल्ला घूंघट पल्ला नहीं करती हैं, जिनकी फैमिली घूंघट पल्ला नहीं करती है। अब मेरी भाभियाँ हैं, हमने खुलवा रखा है दोनों का, दोनों में से कोई सी भी नहीं करती है, लेकिन हम लोग शुरू से करते आए हैं तो अभी भी हम उसी कल्चर को फॉलो करते हैं। मैं भी घूंघट करती हूँ, मेरी जेठानी भी करती है और मेरी सास भी अपने बड़ों से घूंघट करती है, तो हम लोग उस कल्चर को अभी फॉलो कर रहे हैं। और आज है ना मैं ये सोच रही हूँ कि मैं अपने इन नखूना का थोड़ा सा दिन सुधार लूँ। ये देखो मेरे नखून किसे हो रहे हैं, इनका ना कति दिन खराब हो रखा है। और मैं ना इतनी किसी भी चीज़ से दुखी नहीं होती जितनी इन नखूना से दुखी हो जाऊँ। असल में मैंने है ना बड़े नखून रखने का शौक़ है, लेकिन बड़े नखूनों की देखभाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा देखभाल करनी पड़े है बड़े नखून करने के लिए या लॉन्ग नेल्स रखने के लिए। और मैंने बहुत ज़्यादा शौक़ है, मैंने स्टार्टिंग से ही शौक़ है कि मैं बड़े बड़े नखून रखती हूँ, मैं शुरू से ही बड़े नखून रखती हूँ, मेरे को शौक़ है। बट इनका ही है ना बेचारा का दिन खिंड रहा है, कति मैंने <laughs> टाइम नहीं मिलता इनकी देखभाल करने का, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता यार। ये न्यू बस हो ही रहे हैं मेरे नाखून, नेल पेंट भी लगा ली तो लगा ली, ना लगा ली तो ना लगा ली। इतना बिजी शेड्यूल रहा है कि बिजी शेड्यूल रहने के कारण ही इनकी कति भी देखभाल नहीं हो पाती और न्यू इनका दिन खिंडा रहा है। तो मैं यूँ सोचूँ आज इन्हें मैं थोड़ा सा साफ़ सुथरा करे लूँ, इनकी थोड़ी सी क्लीनिंग कर लूँ, नेल पेंट वगैरह लगा लूँ। अरे मैंने इसमें न्यूड कलर की लगा रखी लगा रखी है लेकिन न्यूड लगा रखी है मैंने इसमें, तो अब की बार मैं देखूँगी, हो सकता है शायद डार्क कलर की लगा लूँ। और ज़्यादा तो है ना सीधे हाथ में तो मैं लगाती भी नहीं, क्योंकि जैसे चून वून भेना पड़ा है तो नेल पेंट का क्या रहा वह चून में निकले बिना रहती नहीं, हमने पता नहीं चलता। लेकिन जैसे हम चून भेवे है ना तो नेल पेंट चून के साथ चिपके है, वह थोड़ी थोड़ी उतरे है तो वह चून में चली जाए है, सब्जी वब्जी धोवे तो सब्जी उब्जी में चली जाए, इसलिए मैं सीधे हाथ में तो कभी भी नहीं लगाई करूँ, शुरू से ही ना लगाती, मैं सिर्फ उल्टे हाथ में नेल पेंट लगाई करूँ। और सच बताऊँ तो सीधे हाथ में मैंने लगानी भी ना आती, सीधे हाथ में मैंने लगानी ना आती नेल पेंट, मेरे तो ना लगती। अगर कोई है कि भाई लगाने वाला तो लगा दे है, और अगर कोई नहीं मिलता, जैसे मान लो ननद है या जिठानी है, कहीं फंक्शन में जा रहे हैं, तो मैं उन तक कह दे करूँ, कई बार जिठानी तो कह दूँगी लगा दे मेरे, मेरे तो ना लगती दूसरे हाथ तक, बल्कि मेरी जिठानी और ननद लगा ले अपने दोनों हाथा तो दोनों का, पर मेरे तो उल्टे हाथ से सीधे हाथ के ना लगती, तो इसलिए मैं सीधे हाथ में लगाए ना करूँ। और अब टाइम हो गया शायद तीन बजे के हाँ ढाई बज गए और मौसम अभी भी बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही है और मेरा फ़ोन है ना बार बार स्टोरेज फुल स्टोरेज फुल दिखा रहा है। तो आज के व्लॉग को मेरे को यहीं पे एंड करना पड़ेगा और लक्की पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते वो सो गया। मैं उसी को देख रही थी, वो पढ़ रहा था, बैठ के पढ़ते पढ़ते वो सो गया। तो मैंने है ना इसमें से सूट सिलना है तो आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि पहले मैं कौन सा वाला सिलूँ, जो थोड़ा सा वाइन से कलर का है वो सिलूँ या येलो वाला सिलूँ तो आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आज के ब्लॉग को मैं कर रही हूँ यहीं पे एंड, और कमेंट बॉक्स में ये भी कमेंट करना कि किस किस ने दिल्ली का मौसम एंजॉय करा है आज, जो दिल्ली एक नया हिल स्टेशन बन गया है। दिल्ली भारत के नए हिल स्टेशन के मौसम को किस किस ने एंजॉय करा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए मेरे को। तो चलिए फिर आज के व्लॉग को एक यहीं पे वाइंड अप कर देते हैं। मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक सभी को प्यार भरी राम राम। आज सब्सक्राइब नहीं कर रखा है चैनल तो सब्सक्राइब करके जाइए बेल आइकन के साथ, जो ऑल नोटिफिकेशन वाली बेल आइकन है उसके साथ चैनल ने सब्सक्राइब करके और जिप वीडियो बंद करियो, ठीक है। तो चलिए फिर मिलती हूँ आप लोगों से।